हेलो फ्रेंड, आपको हमारे इस वीडियो में स्वागत है। आज मैं आपको कुछ महत्वपूर्ण जीके के बारे में जानकारी दूं। आपका पहला सवाल है, इंसान अपनी जिंदगी में कितने साल सोते हुए बिताता है? ऑप्शन ए पंद्रह साल, ऑप्शन बी बीस साल, ऑप्शन सी पच्चीस साल, ऑप्शन डी तीस साल। इसका सही आंसर है ऑप्शन सी पच्चीस साल। आपका अगला सवाल है, रॉयल एनफील्ड किस देश की कंपनी है? Option A America, option B Bharat, option C Japan, option D England. इसका सही आंसर है ऑप्शन बी भारत। आपका अगला सवाल है, संगीत के दुनिया में सितार के जादूगर नाम से किसे जाने जाते हैं? Option A Rahim Sen, option B Tyagaraj, option C Tansen, option D Purandar Das. इसका सही आंसर है ऑप्शन ए रहीम सेन। आपका अगला सवाल है, नीले रंग का अंडा देने वाली मुर्गी किस देश में पाई जाती है? ऑप्शन ए मिस्र देश में, ऑप्शन बी तिब्बत देश में, ऑप्शन सी चिली देश में, ऑप्शन डी नाइजीरिया देश में। इसका सही आंसर है ऑप्शन सी चिली देश में। आपका अगला सवाल है, भारत के किस प्रधानमंत्री ने तीन शादियां की थी? Option A Narendra Modi, option B Rajiv Gandhi, option C Indira Gandhi, option D Morarji Desai. इसका सही आंसर है ऑप्शन डी मोरारजी देसाई। आपका अगला सवाल है, किस जानवर का दूध इंसान नहीं पचा सकता है? ऑप्शन ए गधे के, ऑप्शन बी ऊंट के, ऑप्शन सी शेरनी के, ऑप्शन डी हथनी के। इसका सही आंसर है ऑप्शन सी शेरनी के। आपका अगला सवाल है, लिपस्टिक में किस जानवर का खून मिलाया जाता है? ऑप्शन ए गाय, ऑप्शन बी सुअर, ऑप्शन सी बकरी, ऑप्शन डी कुत्ता।
इसका सही आंसर है ऑप्शन बी सुअर। आपका अगला सवाल है, मनुष्य ने सबसे पहले किस जानवर का दूध पिया था? ऑप्शन ए गाय, ऑप्शन बी भेड़, ऑप्शन सी भैंस, ऑप्शन डी बकरी। इसका सही आंसर है ऑप्शन बी भेड़। आपका अगला सवाल है, भारत में रेलगाड़ी के पहिए कहाँ बनाए जाते हैं? ऑप्शन ए मुंबई में, ऑप्शन बी वाराणसी में, ऑप्शन सी कपूरथला में, ऑप्शन डी बेंगलुरु में। इसका सही आंसर है ऑप्शन सी कपूरथला में। आपका अगला सवाल है, मनुष्य के खून में कौन सा धातु पाया जाता है? ऑप्शन ए चांदी, ऑप्शन बी लोहा, ऑप्शन सी सोना, ऑप्शन डी तांबा। इसका सही आंसर है ऑप्शन बी लोहा। आपका अगला सवाल है, आठ दांतों तले उंगली दबाना मुहावरे का सही अर्थ क्या है? ऑप्शन ए पीछे पड़ना, ऑप्शन बी शौक करना, ऑप्शन सी चकित करना, ऑप्शन डी बहाना करना। इसका सही आंसर है ऑप्शन सी चकित करना। आपका अगला सवाल है, मोबाइल को हिंदी में क्या कहते हैं? ऑप्शन ए मोबाइल यंत्र, ऑप्शन बी संदेश यंत्र, ऑप्शन सी बातचीत यंत्र, ऑप्शन डी दूरभाष यंत्र। इसका सही आंसर है ऑप्शन डी दूरभाष यंत्र।